Love infinite channel में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है और एक बार फिर से ही मैं SURRENDERING की स्टेज के बारे में थोड़ा सा और खुलकर बताना चाहती हूँ और साथ ही साथ कुछ मिथ्स हैं और कुछ डाउट्स भी हैं आपके, जो कि मैं जब पर्सनल रीडिंग ले रही होती हूँ तब आप लोगों के मुझे समझ में आते हैं और मैं सोचती हूँ कि किसी एक को ही क्यों, आप सबको ही क्लियर कर दूँ ये सारी बातें। तो चलिए, SURRENDER क्या चीज़ है? जब ट्विन फ्लेम जर्नी में एक पार्टनर रनर बन जाता है और एक पार्टनर चेजिंग करते करते पूरी तरह से एग्जॉस्टेड फील करता है और आगे कंटिन्यू नहीं करना चाहता, तब आप सब कुछ डिवाइन पर और डिवाइन टाइम पर छोड़ देते हैं, तब SURRENDER की स्टेज आती है। Surrendering means doing the inner work on you और सारा आउटकम आप गॉड या डिवाइन पर छोड़ देते हैं, यानी कि इनर वर्क आपने सिर्फ अपने लिए करना है। एक डाउट आपका ये रहता है कि इनर वर्क में उनको भी लेकर आना है, उनको भी बताना है कि आपको भी इनर वर्क करना चाहिए ताकि हम दोनों एक साथ आएँ। जो लोग आपको इस तरह से गाइड करते हैं वो गलत है, या फिर अगर आप ऐसा सोचते हैं तो गलत है, ठीक है। एक बात यहाँ पर आपको क्लियर कर देती हूँ कि जब आप एग्जॉस्ट हो जाते हैं और वशीकरण की ओर मुड़ जाते हैं या तांत्रिक और बाबाओं के पास चले जाते हैं कि बस अब किसी तरह से रीयूनियन हो जाए, तब आप अपने और अपने ट्विन फ्लेम पर और भी कई बड़ी-बड़ी मुसीबतों का पहाड़ क्रिएट कर देते हैं। रीयूनियन तो नहीं, बल्कि आप दोनों की हेल्थ पर और फाइनेंस पर बैड इफेक्ट पड़ता है। तो ऐसे तांत्रिक और बाबाओं के पास ना ही जाएं तो बहुत अच्छा है। ट्रू SURRENDERING का मतलब है सच में आपको रीयूनियन या शादी की परवाह है ही नहीं, जो होगा ईश्वर की मर्जी से होगा। एक और मिथ या डाउट आपका क्लियर कर दूं कि कोई भी हीलर आप दोनों को रीयूनाइट कर सकता है, नहीं कर सकता है। क्यों? क्योंकि आप दोनों की जर्नी है, आप दोनों ने चलना है। जो गाइड या हीलर ऐसा कहते हैं कि हम आप दोनों की एनर्जी को रीयूनाइट, आप दोनों को हम एक कर देंगे, वो आपके पास आके आपको कहेंगे कि I love you, I love I love you and I want to marry you, ऐसा नहीं होता है। अगर वो ऐसा कह रहे हैं तो वो गलत कर रहे हैं। दूसरा, वो आपको डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं, मिसगाइड कर रहे हैं। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो आपको ये कहेंगे कि हाँ जी इतने चालीस हज़ार ले आओ, पचास हज़ार ले आओ।
ये करना है वो करना है, यानी कि माता की चौकी भेजनी है आपकी आत्मा को, यानी कि आपके डिवाइन मस्कुलाइन की आत्मा को, जो कि आपसे मुंह फेरे हुए है, नो कांटेक्ट जोन में है, बात ही नहीं कर रही है, उसकी आत्मा को शुद्धिकरण के लिए माता की चौकी भेजनी है। ये सब गलत है, ये सब झूठ है, ढोंग है और इसमें आपका पैसा जाएगा। कोई किसी की आत्मा के अंदर कोई और चीज़ घुसा नहीं सकता है, ठीक है। इतनी पावर भगवान ने किसी में नहीं दे रखी है कि वो आपके डिवाइन मस्कुलाइन की आत्मा के अंदर आपके लिए प्यार उमड़ उमाड़ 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 के रख दे, ठीक है ना। तो इस चीज़ के लिए भी पहले से ही सावधान रहें। डिवाइन फेमिनाइन को खुद को मास्टर करना होता है, सेल्फ मास्टरिंग करनी होती है, सेल्फ हीलिंग करनी होती है। जी हाँ, यहाँ पर मैं कहूँगी कि कोई ऊपरी बाधा या ब्लैक मैजिक आप या आपके डिवाइन मस्कुलाइन पर हो सकता है, इस वजह से भी आपको ये फील हो सकता है। यानी कि अब अपनी सेल्फ मास्टरी, यानी कि अपनी फॉल्स ईगो, अपना फियर्स, अपने इल्यूजन से ओवरकम होना, ये आप डे टू डे लाइफ में कर सकते हैं। एक और डाउट क्लियर कर देती हूँ कि Karmic लोग हैं, इनर वर्क नहीं करने देते, फ्रेंड्स मजाक उड़ाते हैं, हॉलीडेज़ में फैमिली गैदरिंग या गेट टुगेदर होता है, टाइम ही नहीं मिल पाता इनर वर्क करने का, तो क्या करें? इन सब के बीच रहते हुए भी आप अपना इनर वर्क कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा गॉसिप ना करें, अपने लिए थोड़ा बहुत टाइम ज़रूर आप निकाल सकते हैं, मन ही मन आप इनर वर्क कर सकते हैं। यही एक आर्ट है और धीरे-धीरे आप अपने आप ही आइसोलेशन में जाएंगे, ईश्वर अपने आप ही आपको एक तरफ ले जाते हैं, अलग थलग सी ज़िंदगी बना ही देते हैं, तो उसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। यही आर्ट है और यही आपकी परीक्षा भी है कि आपने किसको प्रायोरिटी देनी है, family, get together, parties, holidays या अपना इनर वर्क, आइसोलेशन, या दुनिया कुछ भी कहे, फैमिली वाले कुछ भी कहें, प्रायोरिटी किन चीज़ों को देनी है अपने लिए और क्यों देनी है, ये आपको डिसाइड करना होगा, ठीक है। और जब डिवाइन फेमिनाइन खुद पर काम करें तो सबसे पहले डिवाइन पर ट्रस्ट करना सीखें, ईश्वर पर ट्रस्ट करना सीखें, एंजल्स पर ट्रस्ट करना सीखें। ये कहें कि हे ईश्वर, मैं अपना इनर वर्क पूरी डेडिकेशन के साथ कर रहा हूँ ताकि मेरी ट्विन फ्लेम भी अपना इनर वर्क स्टार्ट कर दे और दोनों ही हील हो पाएँ। बाकी रिजल्ट आपके हाथ में है। यानी कि फिर से वही बात आ गई, हम तो कर्म कर रहे हैं, फल की चिंता हम नहीं करेंगे, फल देना आपका काम है। ये सब कुछ आप भगवान कृष्ण के हाथ में छोड़ दें, अपने जीसस के हाथ में छोड़ दें, अल्लाह के हाथ में छोड़ दें, एंजल्स के हाथ में छोड़ दें और या फिर ALMIGHTY GOD के हाथ में छोड़ दें। रिजल्ट हमारे हाथ में नहीं होता है, ठीक है। कर्म करना हमारा सबसे मेन उद्देश्य है।
और जब डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी में आप हैं तो आपको ट्रस्ट करना ही होगा। और जब आप ट्रस्ट करना सीख जाएं तो चाहे डिवाइन मस्कुलाइन अपने ईगो में चूर हों, तब भी आप उनसे अनकंडीशनल लव करते रहेंगे। आप ये नहीं कहेंगे कि उनका तो ईगो ख़त्म ही नहीं होता, हम हम क्यों ऐसे करें और हम क्यों अनकंडीशनल लव में रहें। फिर आप ट्विन फ्लेम जर्नी में प्रॉपर तरीके से खरे नहीं उतरेंगे। divine journey है, डिवाइन फेमिनाइन आपके ऊपर एक लेबल है, तो ये समझ के चलिए आप एक सिंपल पर्सन नहीं है, आप एक डिवाइन है, तो डिवाइन जैसा ही एक्ट करें। Okay, but only sitting and waiting, अगर मैं SURRENDERING की बात करूं तो सिर्फ sitting and waiting and praying, नहीं मैम हम तो बैठे हुए हैं, हम तो उसी का वेट कर रहे हैं, हम उसी के लिए प्रे करते हैं, मेडिटेशन में भी हम उसको विजुलाइज करते हैं, इतना प्रे करते हैं, इतना मैनिफेस्टेशन करते हैं, फिर भी वो आता नहीं। देखिए, sitting waiting and praying for your twin is not called surrendering. जी हाँ, ये SURRENDERING नहीं है। इससे आपका ट्विन हमेशा सेफ जोन में रहेंगे और रिस्क टेकर नहीं बन पाएंगे, जैसे कि आप हैं। आप भी रिस्क टेकर बनने की कोशिश कीजिए, जो होगा देखा जाएगा। <laughs> आग का दरिया है, डूब कर जाना है, ऊपर ऊपर से नहीं तैरना है। ये ट्विन फ्लेम जर्नी ऐसी है। आपकी तरफ आने में आपके डिवाइन मस्कुलाइन तभी एफर्ट लगा सकते हैं, लेकिन अगर आप सिर्फ सिट बैठे हुए हैं, वेट कर रहे हैं और प्रे कर रहे हैं, ऐसे करने से ये आपकी तरफ आने में एफर्ट नहीं लगाएंगे। इसीलिए आप लोग कहते हैं कि इतना सब कुछ हम कर रहे हैं, ये divine journey है, वो भी तो डिवाइन मस्कुलाइन है, तो फिर वो क्यों नहीं सब कुछ समझते? जब हमें फीलिंग होती है, हमें एंजल नंबर सीखते हैं, हमें टेलीपैथी होती है, क्या उनको कुछ नहीं होता? वो भी फिर बड़े बड़े स्टेप लें और हमारे पास आ जाए। नहीं ना, कितनी बार कहूँ, यही कहूँगी कि डिवाइन फेमिनाइन को ही फर्स्ट स्टेप अभी फ़िलहाल लेना होता है, कम से कम अपने लिए, अपने आप को कमिटमेंट देने के लिए, अपने आप को कंट्रोल करने के लिए, ठीक है। तो डरे नहीं आइसोलेशन में आने के लिए, क्योंकि आपका ट्विन कहीं नहीं जाएगा। क्यों डरती हैं डिवाइन फेमिनाइन? अगर मैं वेट नहीं करूं, प्रे नहीं करूं और चेज नहीं करूं तो वो कहीं और ना चला जाए। आपका ट्विन फ्लेम है भाई, आपकी ही सोल है, तो वो कहीं नहीं जाएंगे। और तो ठीक है, मैंने एक और डर और डाउट आपको क्लियर कर दिया है, डरने की ज़रूरत नहीं है। SURRENDERING छोड़ देना या ट्विन फ्लेम जर्नी को गिव अप करना नहीं है कि हमने तो SURRENDER कर दिया जी, हमने, यानी आप कुछ लोग कहते हैं हमने SURRENDER कर दिया, SURRENDER मतलब हमने छोड़ दिया, ट्विन फ्लेम जर्नी ही छोड़ दी है, हमने गिव अप कर दिया, हम तो Soulmate के साथ चले गए, हमें उसको चाहिए नहीं, हम उससे बहुत खफा हैं और कभी नहीं बात करेंगे। This is not called surrendering, okay. ये भी मैंने क्लियर कर देती हूँ आपको। बल्कि पहले अपने माइंड, बॉडी एंड सोल के लिए वर्कआउट करना ही SURRENDERING है, ताकि सेम मिररिंग होने की वजह से डीएम की भी हीलिंग ऑटोमेटिकली हो जाए। जी हाँ, जब आप मिररिंग पीरियड में हैं, आप ट्विन फ्लेम जर्नी में हैं, तो हीलिंग आप कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली वो भी हील हो जाते हैं। उस उसके लिए आपको अपने डिवाइन मस्कुलाइन को ढेर सारे मैसेजेस और जो आप कर रहे हैं कोर्सेस वो सब कुछ वहाँ भेजने की ज़रूरत नहीं है। लो ये तुम भी ये करो, लो तुम भी ये करो, तुम भी, वो ऑटोमेटिकली करने लग जाएंगे। आप खुद ही हैरान हो जाएंगे कि कहाँ तो वो बाहर में बैठते थे और कहाँ आज मंदिर में बैठे हुए हैं। लिटरली ये चेंज आपको एकदम से नज़र आने लगेगा। इसलिए कहती हूँ पेशेंस रखें और अपसेट बिल्कुल भी ना हो, बल्कि सेल्फ रिस्पेक्ट करें, सेल्फ लव करें, सेल्फ पावर को पहचानें और कोई बहाना ना करें। कोई भी बहाना नहीं चलेगा, divine journey है। भगवान कहते हैं कोई बहाना नहीं चलेगा, ये नहीं करना देता, वो नहीं करने देता, टाइम नहीं मिलता, जॉब ऐसी है, ये है, वो है, बच्चे हैं, कहाँ जाएं, क्या करें, ये Karmic, वो Karmic, वो नार्सिसिस्ट। भगवान कहते हैं मैंने सब कुछ तुम्हारे लिए गढ़ा है, तुम इससे बाहर निकल सकते हो, जस्ट लाइक फिनिक्स तुम सब कुछ कर सकते हो, लेकिन तुम सिर्फ बहाना करते हो, तुम सिर्फ डरते हो, तुम सिर्फ रिजल्ट की तरफ देखते हो, इसलिए तुम्हें इस SURRENDERING की स्टेज का पता ही नहीं और रीयूनाइट होना तो दूर, वो बात भी नहीं करते हैं। इसलिए हेल्दी बाउंड्रीज क्रिएट करें और ट्विन के साथ, क्योंकि surrender stage is the ultimate test for twin flame. तो आप रेडी हैं ना अल्टीमेट टेस्ट को पास करने के लिए? So having a personal relationship with the divine, not divine masculine, personal relationship with the divine is what's absolutely needed for reunited with your twin. क्यों? क्योंकि ये जर्नी कंप्लीटली डिवाइन विल पर ही डिपेंडेंट है। तो ध्यान रखिए, आपने अपना personal relationship ईश्वर के साथ रखना है और किसी और के साथ नहीं। जो मिलेगा आप जो डिज़र्व करते हैं वो पक्का मिलेगा। सो don't worry, सभी तरह के डाउट्स और मिथ्स एक बार फिर से मैंने क्लियर कर दिए हैं। आशा करती हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।